हलो दोस्तो मेरा नाम ही निती इस वर आप देख रहे ही फोस सी यानिकेश को से फोस से विल चलिए सिरूख करते हैं इसकी इस वीडियो को दोस्तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि फांडेशन में स्टोन या फिर प्रिक कौन सा बेश्टो फांडेशन के लिए जेनरली अगर हम लोग कोई भी घर अगर कॉलम पे बनाएंगे तो उसमें हमें यह इसकी जरूद नहीं पड़ती अगर आप विदाउट कॉलम भी घर बना रहे हो उसमें हमें यह जरूद पड़ बनाना भी नहीं चाहिए लेकिन अगर आपकी बजट से जाता चला जाता है तो आप बीना कॉलम के भी घर बना सकते हो उस केस में आपको कौन सा यूज चीज यूज करना स्टोन या फिर ब्रिक और आज उसके वारे में मैं आपको पूरी अच्छी से बताऊंगा वीडियो को अंतर जरूर देखें अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो किपाइकर हमाई चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छी लगे जरूरी लाइक करें चली सुरू करते हैं आज किस वीडियो को दोस्तों आज मैं पताने वारे में से कि फांडेशन निकले लिया यह मैंन तरीके से दिखा दिया इसमें कुछ नोट्स होते हैं नोट मैं हमेशा आपको वीडियो में अपनी नोट और रिजल्ट देता हूं तो इसके कुछ नोट है की पॉइंट्स है मैं उसके वारे में बता दो ताकि आपको अच्छे से पता चल सके कि हम लोग कौन सा चीज कर понадीतनों नोट है पहला देखलो कि ब्रिक मीनिमम मींनिमम की जिए मीनिमम कंप्रेशिब स्टेम्ट होती यह वो 3.5 मोट पारैमंस्कोयर होता है छी व्य आप 15 आब 1 म skirt नेक्स्टे या ास्टोन मीजिमादिमम कंपरेशिव श्रेंद इस हंडर निंटर न्यूत नूत 100 Newton per mm2 होता है Note का जो point third है वो है Water absorption of brick can be easily Brick जो होता है Water easily absorb कर सकता है Fourth point Water absorption of stone is not possible Water ये जो brick जो है वो 15% तक 15% तक अपको ये Water absorb कर सकता है easily But इस case में stone की case में क्या होता है कि वो ज्यादा absorb नहीं कर सकता तो ये अब इस point से क्या निकलता है पूरा conclusion वो है आपको result पर दिखाता हूँ Final result देने से पहले मैं आपको density को आपने बता दू Brick density is low compared to stone अगर आप stone की density से compare करोगे brick की तो brick has lower density than stone Next इसका settlement जो होता है हम लोग को settlement देखना होगा तो settlement Brick have more capacity of settlement compare to stone Brick में settlement में बहुजादा होता है compare to अगर आप stone करोगे अब उसकी में result आपको बता दू कि result क्या है ये हमें कौन सा use करना चाहिए चलिए Brick cannot increase the bearing capacity of soil पहला आप ये जालो कि Brick जो है soil की bearing capacity increase नहीं कर सकता but a stone can increase the bearing capacity of soil इसमें जो stone होता है वो आपको bearing capacity of soil को increase कर देता है a stone is locally available and cheaper than Brick ये तो मैंने आपको बता दिया कि stone क्या क्या कर सकता है bearing capacity को बढ़ा सकता है और हमारा जो भी building के loads आने वाली है वो soil पे आती है overall अगर आप column नहीं दे रहे हो तो सारे जो load होंगे वो मारी किस पे soil पे आएगी soil पे अगर bearing capacity हम जितना ज़्यादा increase कर देंगे उतना ज़्यादा हमारे building के future के लिए अच्छा होता है quality जो सही होता है तो stone I will recommend you that stone is stay on ही हमें यूज करना चाहिए third point जो मैंने आपको लिए लाया है आपे stone is locally available and cheaper than brick एक तो ये bearing capacity soil पढ़ाता है और ये market में easily available होता है और इसकी जो दाम है वो भी सस्ता होता है आपको bricks से fourth point stone will give more strength than brick strength ये ज़्यादा देगा bricks ज़्यादा strength देगा so हमें brick stone use करना चाहिए next motor should be used in brick or stone joint to fill the gap between two stones जो भी दो stones होंगे let's suppose this is the stone one stone two motor जो cement और sand के जो बने होते हैं motor वो हमें देना पड़ेगा ताकि उसकी joint काफी अच्छे से पकड़ में वो पूरी joint बना सके तो जोस्तों उसी तरके वीडियो में हमीशा लेका राता रहता हूं इस चैनल पर अगर आप इस चैनल पर नए हों तो किरवाइक कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो चिछे लेगे तो जरूर लाइक करें अपने दोसों सान सेयर जरूरी करें थैंक यू सो मुच